Hello everyone, welcome back to my channel Mahi's world. I hope आप सब लोग ठीक होंगे, सेफ होंगे, हेल्दी होंगे। आ, तो मेरी इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले पिछली वीडियो को इतना सपोर्ट करने के लिए thank you so much. I hope आप आगे भी मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते रहेंगे। तो चलिए मेरी इस आज की वीडियो के अंदर हम एक ऐसी रेसिपी बनाना सीखेंगे जिसे हम कभी भी भूख लगे, दिन में कभी भी जब भी भूख लग सकती है, हम बनाकर खा सकते हैं। तो इस रेसिपी का नाम है bhelpuri. तो मेरी इस रेसिपी को देखने के लिए मेरे साथ वीडियो के एंड तक बने रहें।
तो चलिए आज की इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने लिए हैं मुरमुरे। इसके बाद मैं मुरमुरों को एक छोटी चम्मच सरसों के तेल में रोस्ट कर लूँगी। उसके बाद में मैं मूंगफलियों को भी कर लूँगी। यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ टमाटर लिया है। इसके बाद में मैंने मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज ली है। फिर हमने यहाँ पे हरा धनिया लिया है। उसके बाद में मैंने यहाँ पर रोस्ट की हुई मूंगफलियाँ ली हैं। फिर मैंने यहाँ पर भुजिया नमकीन ली है। अगर आप लोग चाहें तो इसकी जगह पे आपके घर में जो भी अवेलेबल है वो नमकीन ले सकते हैं। इसके बाद में मैंने यहाँ पर इमली की चटनी ली है। आप चाहें तो इसकी जगह पे टमाटो सॉस भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में मैंने यहाँ पर बारीक कटी हुई हरी मिर्च ली है। उसके बाद में मैंने यहाँ पर लास्ट में एक छोटा चम्मच नींबू का रस लिया है। यहाँ मैंने सबसे पहले प्याज डाल दिए हैं। उसके बाद में मैं इसमें टमाटर डाल दूँगी। टमाटर डालने के बाद मैं इसमें हरी मिर्च डाल दूँगी। हरी मिर्च डालने के बाद में इसमें आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, उसके बाद में एक छोटा चम्मच नमक नमक अपने स्वाद अनुसार डाल लें। उसके बाद में मैं इसमें मुरमुरे डाल दूँगी और फिर मैं इन्हें अच्छे से मिला लूँगी। मिलाने के बाद में मैं इसमें इमली की चटनी डालूँगी। इमली की चटनी डालने के बाद में नींबू का रस डालूँगी। नींबू का रस डालने के बाद में इसमें जो मैंने रोस्टेड की थी मूंगफली वो डाल दिए हैं। उसके बाद में मैंने भुजिया नमकीन डाल दी है और ऊपर से इसके ऊपर मैंने हरा धनिया छिड़क दिया है। हरा धनिया छिड़कने के बाद में इसमें आप ऊपर से एक छोटा चम्मच चाट मसाला भी डालें। चाट मसाले से थोड़ा टेस्ट और भी अच्छा होके आता है। उसके बाद में इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लें और यहाँ आप देख सकते हैं हमारी bhelpuri बनकर तैयार हो गई है। तो दोस्तों, अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।